महा सती अन्सुया मा की सुलों का था ध्यान लगाए कर्दा मेरी सी की फुतरी लगती माता देव हुती कहलाए कपिल मुनी भाई है जिनके अत्री मुनी पाती कहलाए चित्र फुट में जो रहती थी जिसकी सोभाना भरणी जाए अत्री मुनी भी सन तपकी न धर्ती अंबर दिये हिला एक हजार बर्स किये तपस्या तपकी गर्मी सही न जा तीनों लोक त्रिप्त हो गए धरा पे वर्सा होने न पाए अन्सुया कर पती की सेवा सारे साधन रही जुटाए सफल साधना हो विपती के सफल साधना हो विपती के प्रभुस्या रज रही लगा एक हजार बर्स पूरे हो गए धर्ती गगन रहे थर राए दोड़ी समाधी अर्ति मुनी ने देखे अन्सुया गई हरसाए पती से बोली आदे से दीजिये सुनके अत्री मुनी हरसाए बोले मुझको पानी पिला दो कंठ प्यास से सूखा जाए तेरी सिवा से मेरी तपस्या आज पुनन होने को आए अन्सुया आदे से सुनी है लिया कमंडल हाथ उठाए कही नहीं पानी दिखता था गगन से धर्ती तपती जाए घना घोर जंगल में पहुची फिर भी पानी न दिक पाए धरा पे सारे प्रानी तरस्त थे धरा पे सारे प्रानी तरस्त थे सुझ रहाना कोई उपाए बिन पानी लिये मैं न जाओं भले ही दू मैं जाने गवाए पती ही मेरे पर में सुवर है उनका देश न टाला जाए इतना सोच के अनसुईया ने हाथ को उपर लिया उठाए पोली यदी मैं पती वरता हूँ सिगर ही गंगा धरा पे आय यदी गंगा नहीं धरा पे आई दूंगी अपनी जाने गवाए इतना सुन के गंगा दोड़ी सती के चरन पकड मुसकाय मा गंगा अनसुईया से बोली हे माता आदे से सुना आए मान स्विया गंगा से बोली सुन लो गंगा ध्याने लगाए मेरे पती बहुत प्यासे है मेरे पती बहुत प्यासे है सिकरी ही दो तुम जल को बहाए अभी अभी तप तूटा उनका उनको कश्ट न होने पाए अनसुया की सुन के बाते मा गंगा बोली मुसका मैं निर्मल जले कर आई अत्री मुनी को देना पिलाए मुनी अधिये जल को पीले मेरा जीवन धन्य हो जाए मुनी वर के ही तप के कारण प्रकतिने जल नहीं मरसा मेग देब भी अब आएंगे धरा पे देंगे प्यासे बुझा मा गंगा की बाते सुनके अंसुया मा रहिम सका पावन जल से भरी कमंडल लेकर पती के पास में आएं अत्री मुनी जल पीकर बोले अत्री मुनी जल पीकर बोले गंगा जल मुझे दिया पिला ये निर्मन जल कहां से लाई अंसुया दी बात बताएं अंसुया अत्री मुनी से बोली बात को सुनिये ध्याने लगाएं आपके तपसे धर्ती दप गई कहीं भी पानी ना दिक पाएं फिर भी सारे प्राणी जिवित हैं तब की महि मनवर नी जाएं अंसुया की बाते सुनकर अत्री मुनी रहे हर साएं काले बादन फिर घिराएं मेग रहे पानी बरसाएं हर सित तीनों लोग हो गएं दर्सन करने नारदाएं दर्सन की अमा अंसुया का बोले चरण में सीस नवाएं आपकी जैसी सती नखोई आपकी जैसी सती नखोई धन्य भाग जो दर्सन पाएं आपकी है दिन लोग में चर्चा कहके रहे नारद मुसकाएं अनसुया नारद से बोली मुनिवर अपना हान सुनाएं अनसुया से बोले नारद महा सती अब आप कहाएं आप तो सारी बात जानती आपसे कुछ भी ना छिप पाएं है मा मुझको भीदा कीजिएं नारद बोले सीस जुकाएं अनसुया से बिदाले नारद मा लच्मी के पास में आएं मा लच्मी से बोले नारद बात को सुनिये ध्याने लगाएं अनसुया की किर्ति पता का तीनों लोक रहे फारा हैं सबसे बड़ी पति की भगतन है सबसे बड़ी पति की भगतन है अनसुया सम तू जाना आएं मा मैं उन्हें देख के आया अनसुया पति वर्ता कहला आएं लच्मी जी नारद से बोली बात को सुन लो ध्याने लगाएं क्या वो मुझसे भी बढ़के हैं करते पर संसा ठकते ना आएं नारद बोले हां माता स्री मेरी चूक छमा हो जा लेकिन मैं हूं सत्य बोलता अनसुया सम तू जाना आएं पीज कलाह का बोया नारद तीर निसाने पे लग जा इतना कहके भी दालिये हैं नारद जी कैला से पे आएं पार्वती से मिले हैं जाके पार्वती बोले मुसका क्या ख़बर लाए हो नारद क्या ख़बर लाए हो नारद मुझको भी तुम दो बत लाएं नारद जी माता से बोले अंसुया महसती कहा है उसके जैसा दूजाला जग में मा मैंने देखा है जाए सुनके बाते नारद जी की मन में इरिसा गई समा इरिसा पैदा करके नारद मा से विदा मागे सिरना आए आप पहुचे हैं प्रम्ह लोक में बोले सरसती से सिरना आए अदबुत सती धरापे देखी जिसका नाम अंसुया कहा है परंपती वरता वो लगती जग जिसको पूजे सिरना आए चित्र पुट में रहती है वो जिसने गंगा दी है बहाए महा सती जग में कहलाती महा सती जग में कहलाती उसकी चरचार ही सुनाए आप भी उसकी जैसी नहीं है कहके नारद जी मुसका जलन हो गई सरोसती को नारद जगडा दिये करा ऐसा फल का मना हुई नारद की नारद भी दाली ये सिरना आए लच्मी जी हरी पास में आई बोली है सिरी हरी से जाए सुनी अन्सुया के बारे में महा सती है रही कहा है उसकी परिक्चा लिजिये परभू जी सुन भी सनू जी रह मुसका है बोले सही सुना है तुमने अत्रिमुनी की नारी कहा है परमतपस्वी अत्रिमुनी है उनके तब की वो सकती कहा है पती की तब की सकती है पतनी पती की तब की सकती है पतनी उसके बरामर तू जाना आये महा सती है अन्सुया जी उनकी परिक्षा कौन लेपाए सती में बहुत ही सकती होती जगुस पूजे सीस नवाए सही बात नारद बोले है बिश्णू जी बोले मुसका है जलती आग में घी डाले है महलच्मी गई क्रोध में आये पोली सुनिये है स्वामी जी यदी परिक्षा ना आप लेपाए फिर मैं भी ये कैसे मानू अन्सुया महसती कहाए दुसरी तरब मापार बती भी सिब संभू के पास में आये बोली परिक्षा लिजिय सती की जिसका नम अन्सुया कहाए नारद बड़ी बड़ाई थकरता उसके बरावर दू जाना आये मैं इस बात को नहीं मानती जब तक बात नसिद हो जाए पारवती की सुनके बाते सिब संभू है रह मुसका आये सिब जी पारवती से बोले बात को सुननो ध्याने लगाए परंपती वरता नारी है उसकी परिक्षा लेते नाये मैंने भी की भिशा तपस्या पती रूप में आपको पाए मुझसे भी वो कैसे बड़ी है मुझको नहीं विश्वास हो पाए पिन परंपानिक मैं नहीं मानूं लिजे परिक्षा उसकी जाए तीनो दिविया रुष्ट हो गई एक साथ गई धरा पे आये साथ में माया भी आई है साथ में माया भी आई है अत्रिमुनी का रूप बनाए चित्र पुट में जा पहुची है सुन्दर आस्रम रहा दिखाए हर सित हो गई तीनो दिविया अन्सुया जो गई दिखाए अत्रिमुनी थे नहीं अस्रम में अच्छा मौका गई है पाए अत्रिमुनी का रूप बनाके माया गई अस्रम में समाए अन्सुया के पास में आई माया बोली है मुसका आज बहुत सुन्दर लगती हो जो देखे देखत रह जाए बात सुनी जो अन्सुया तो मन में संखा गई समाए अन्सुया मा मन में सोचे पति दिव कैसे घर पे आये तिर्था तन पे वो निकले है तिर्था तन पे वो निकले है मैंने विदा किया हरसा इतने जल्दी कैसे आये मेरी तो कुछ समझना इतना सोचन सुया बोली बात को सुनलो ध्यान लगाए मेरे पती का रूप बना के कौनों तुम छल करने आये अभी तेरी पहचान करूंगी सची बात रही बतलाए मंत्र पुद्र जला भी छिड़ कूंगी सभी भेद तेरे खुल जाए गई कबंडल से जल लेने माया मौका गई है पाए अस्खल हो के भागिया स्रम से तीनों देवियों के पास मैं आये माया लगी देवियों से कहने मेरी चुक छमा हो जाए अस्खल हो के मैं लोटी हूँ अस्खल हो के मैं लोटी हूँ दूजा नहीं था कोई उपाए सारे भेदे खोलती अन्सुया मैंने भाग के जान बचा दीनों देवियों क्रोधित हो कर अपने पती के पास मैं आये संजा रही अपने पतियों को सिगर परिक्छा लेने जाये अत्री मुनी कए तिर्थ या तरा पर सुन्दर मोका गया है तीनों देविया जिद पेडी तो तीनों देव धरा पे आये ब्रह्मा विष्णू मेहस भी आये अत्री मुनी का भेस बनाये अन्सुया के अस्रम पहुँचे बाहर से ही फुकर लगा तीन तीन पतियों को देखी अन्सुया के समझना तीनों बोले अन्सुया से तीनों बोले अन्सुया से बात को सुनो ध्यान लगाए अपने पती को तुम पहँचानो तभी महसति मानी जाए अन्सुया तीनों देवों से बोली आप लोग भोजन पे आये मैंने आसन लगा दिया है भोजन भी देती हूँ लाए आप अतिती आज है मेरे रूप देवता का कहला है कौन पती है चुनलों पहले फिर भोजन भी देना करा है ऐसे भोजन नहीं करेंगे जब तक तुम ना दोगी बता है अन्सुया बड़ी बड़ी उल्जन में भी सन सन कट गया है गैरों को पती चुनी जो अपनी धर्म पती वर्त भंग हो जाए यदी नहीं भोजन जो करेंगे यदी नहीं भोजन जो करेंगे तो भी धर्म न बचने पाल अतिती यदी भूखा लोटे तो अतिती धर्म ही नष्ट हो जाए नहीं ऐसा नहीं होने दुंगी अन्सुया रही सो चूपाए अत्री मुनी का ध्यान लगाई लिया कमंडल हाथ उठाए तीनों देबे पे जलचिड की है तीनों को बचा दिया बलाए सुन्दर बालक देखा अन्सुया मन ही मन मेरही मुसकाए दूद भात तीनों को पिलाई पलने पर है दिया सुलाए तीनों नोक पिकरे जो सासन मेरे घर में सिसु बनाए धन्य भाग हुए आज तो मेरे अन्सुया रही लोरी सुनाए तीनों देब किलकारी अमारे तीनों देब किलकारी अमारे देखा अन्सुया रही मुसकाए पालन में तीनों देब जूल रहे अन्सुया मारे ही जुलाए तीनों देब जब घर नहीं लोटे तीनों देब यांगल घबराए ब्रम्ह विश्नु मैस नाए किसी को कुछ भी समझ लाए ब्रम्ह लोक कैला सुता सुना सिरिसागर भी सुना दिखा आए तीनों दिवियों की पैचेली देख के रहे नारद मुसकाए अपने पती को ढूंड रही है पती कहीं भी नजर लाए पीणा बजाते नारद आए तीनों को देखे रहे मुसकाए सार दिल अच्छ मी पारवती को नारद जी है रहे बताए अनसुईया के पास में जाओ अनसुईया के पास में जाओ तूजा नहीं है कोई उपाए अनसुईया ही पता बताए तूजा कोई बता नहीं पाए अनसुईया से जग में भी कोई छुप नहीं पाए नारद जी की बातों को सुनके देविया रही सवारी बुलाए मोहनच मी बैठी है गरुड पे नील गगन में रही उडाए नंदी पे परवती बैठी है तेज गती से चलता जाए सार देमाराज हंस पे बैठी हंस सवारी कोदिये उडाए साथ में नारद जी भी चले हैं चित्र पूट में गए है आए अनसुया के द्वारी पे आए देख के अनसुया मुसका तीनो देवा पस में खेले तीनो देवा पस में खेले बाल लाना वरने जाए खीनो न दे करमा अनसुया तीनो देव को रही खिला तीनो देव की बनी है माता सती खुशी में जूमे गाए अनसुया का गीत सुनके तीनो देव रहे मुसका तीनो एक समान थे लगते जो देखिये देखत रह जाए नारद अनसुया से बोले माता सुनिये ध्यान लगा तीनो देविया दर पे आई इनके पती का पता बता है नारद जी की बात को सुनके मानुसुया रही मुसका इतने में तीनो देविया आई देखिया अनसुया हरसा है अत्री मुनी भी अत्रस लोटे अत्री मुनी भी अत्रस लोटे अपने अस्रम गए है आई तीनो देवियों को देखे है सरण में उनके सीस जुकाए अनसुया भी देवियों का सुन्दर आसन दी है लगाए पाउध होई है पती देव के उनको भी है दिया बैठाए नारद जी भी पास में बैठे अनसुया रही भोजन कराए देवि पती और नारद जी को अनसुया सरी बात बताए अनसुया की बाते सुनके सारे लोग रहे मुसका इतने में तीनो बालक आए बोले दो मता मुझे खिलाए बड़ी जोर की भूख लगी है तीनो देव बोले मुसका इतनो देव को भोजन कराए तीनो देव को भोजन कराए बोजन करके रहे मुसका आए माता सुन लो ध्याने लगाए देविया पतियों को ढूंड रही है इनके बती को दोलाता है आपके बच्चे इनके पती है इसमें बोई संकाना आए अंसिया देवियां से बोली बात को सुनिये ध्याने लगाए अगर आपके पती है तीनो खुस होकर आप इनहीं ले जाए एक समन तीनों का मुक्ता जिसके कोई पहचान न पाए भरमित हो गई तीनों देवियां किसको बोद में कौन उठाए नारद जी देवियों से बोले अपने पती का पता लगाए सर्थिया ही है अपने पती को सर्थिया ही है अपने पती को अपनी गोद में आप उठाए सरस्वती सिवजी को उठाई लच्मी ने ब्रह्मा को लिया उठाए भारवती विश्मू को उठाई पती नहीं पहचान में आए सरमिंदा हुई तीनों देविया अपने मुख को रही छुपाए छमा मगी मांसुया से सारी बात रही बतला हमने ही इंटीनों को भेजा तब ये परिक्छा लेने आए पच्चा बलाई मेरे पती को कैसे हम संग मेरे हपा या था सिग्री ने बढ़ा कीजिए देविया बोली सीसी जुकाए चुक हमारी छमा कीजिए सुनके अंसुया रही मुस्काए बच्चों पे जलको छिरकी है बच्चों पे जलको छिरकी है गए है अपने रूप में आया अपने अपने पती को पाकर तीनों देविया गई हरसा तीनों देव पर्शन हुए है बोले अंसुया से जाए जो चाहे पर मांग लो मुझ से अंसुया बोली हरसा आए मेरे को किस जन में ली जिए तू जी कोई इक्छा ना है अंसुया को बर्दे कर वो तीनों देव निज धाम को आए माहा सती बन गई अंसुया अत्रि मुनी भी रहे हरसा आए सत्य सवित वर्दान हो गया चंदर के रूप में ब्रम्हा आए विशनू दत्ता त्रे पने है गोद में अंसुया के आए दुरवासा बने भोले संकर अंसुया मारही खेलाए तीनों को पलने में जुलाए तीनों देव रहे हरसा आए महा सती मा सबसे बड़ी है जिससे देव विपार न पाए पति वर्दान औरी की सक्ती किसी के कहे नहीं कहाए संजैतिवारी लिखे कथा को इस मीदा ने दी है सुनाए ताइलस जी ने रिकोर्ड किया है